हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनको महिंद्रा स्कॉर्पियो गाड़ी चाहिए तो वो कितनी Downpayment करके यहाँ पे महिंद्रा गाड़ी ले सकते हैं और बाकी का जो अमाउंट है वो लोन पे ले सकते हैं। तो हम SBI से उनका लोन लेके दिखाएंगे आपको कि कितना मंथली ईएमआई बनेगा आपका, क्या Interest rate चल रहा है इस समय SBI में, और डिफरेंट केसेस में हम आपको Downpayment और ईएमआई कैलकुलेट करके दिखाएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं महिंद्रा स्कॉर्पियो जो का प्राइस है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे महिंद्रा स्कॉर्पियो का जो सबसे Base Model है S3 Plus Diesel है, तो इसका Ex-Showroom Price है तेरह लाख चौवन हज़ार दो सौ सत्तासी। आर टी ओ के चार्जेस यहाँ पे एक लाख चौहत्तर हज़ार छियासी रुपये पड़ेंगे। इंश्योरेंस आपके चौंसठ हज़ार का पड़ेगा। अदर चार्जेस कुछ अट्ठाईस हज़ार दो सौ पिचासी होंगे, Optional तैंतीस हज़ार है। On-Road price जो दिल्ली के हिसाब से है तो ये बनेगा सोलह लाख बीस हज़ार छः सौ नवासी रुपये। अब इसका जो टॉप मॉडल है उसका देख लेते हैं। तो S S eleven diesel top model है, इसमें Ex-Showroom Price बनेगा अठारह लाख बासठ हज़ार चार सौ चौहत्तर रुपये। आर टी ओ के चार्जेस लगेंगे यहाँ पे दो लाख सैंतीस हज़ार, इंश्योरेंस लगेगा छिहत्तर हज़ार तीन सौ तिरानवे, अदर्स लगेगा अड़तीस हज़ार चार सौ उनचास रुपये। On-Road price जो पड़ेगा वो पड़ेगा बाईस लाख चौदह हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये। तो मान लीजिए उनको Base Model चाहिए था, उन्होंने बताया नहीं कौन सा चाहिए, तो हमने Base Model मान लिया। तो सोलह लाख बीस हज़ार छः सौ नवासी रुपये On-Road price है। तो इस पे आपको मिनिमम दस परसेंट की जो है Downpayment तो करनी ही पड़ती है। तो हमने मोटा मोटा मान लिया कि उन्होंने दो लाख की जो है Downpayment कर दी, तो बाकी का जो चौदह लाख रुपए है वो लोन लेंगे, तो वो लोन आप SBI से ले सकते हो जैसे, तो वहाँ पे क्या Interest rate चल रहा है और कैसे आप मंथली ईएमआई कैलकुलेट करके दिखाएंगे तो वो हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं इस, इस साइट पर बेस्ट ईएमआई कैलकुलेटर पर। यहाँ पे बस आपको लोन अमाउंट, Interest rate और टेन्योर सेलेक्ट करना है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो अपना मंथली ईएमआई। तो यहाँ पे कार लोन का जैसे मैंने लिख रखा है कि चौदह लाख का उनको कार लोन लेना पड़ेगा अगर वो दो लाख की Downpayment करेंगे। Interest rate जो SBI में चल रहा है कार लोन का, तो ये देख लीजिए यहाँ पे SBI का कार लोन का Interest rate की स्टार्टिंग है seven point four five to eight point one five. और भी ये और भी लॉयल्टी कार लोन स्कीम है, यहाँ पे आपको seven point four zero to eight point one zero पर मिलेगा। SBI green car loan है, ये इलेक्ट्रिक कार्स के लिए होता है ओनली, तो ये seven point two five to seven point six zero percent से यहाँ पे स्टार्टिंग है। तो SBI के जो कार लोन की स्टार्टिंग हो रही है वो हो रही है सेवन पॉइंट फोर फाइव परसेंट से। अगर आपका सिविल स्कोर जो है वो अच्छा है, सेवन फिफ्टी के अबव है, तो जो बैंक है आपको सबसे लोएस्ट Interest rate पर जो है लोन प्रोवाइड करेगी। वहीं अगर आप जो सिविल स्कोर है वो डाउन है तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा Interest rate देना पड़ सकता है। Interest rate मैंने सेवन पॉइंट फोर फाइव मान लिया। मैक्सिमम टेन्योर आप सात साल के लिए कार लोन ले सकते हो, तो मैंने यहाँ पे सात साल डाल लिया। अब यहाँ पे देखिएगा आपका मंथली ईएमआई क्या बनेगा। देखिए मंथली ईएमआई आपका बन रहा है इक्कीस हज़ार चार सौ उनतालीस रुपये। टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा चार लाख चार लाख आठ सौ इक्यासी रुपये। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी अठारह लाख आठ सौ इक्यासी रुपये। फिर आप चार्ट में देख सकते हो जो आपने लोन अमाउंट ले रखा है चौदह लाख का वो है seventy seven point seven percent और जो टोटल इंटरेस्ट आप दे रहे हो उस पर तो वो ट्वेंटी टू पॉइंट थ्री परसेंट होगा। काफ़ी डिटेल में यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे आपकी ई एम आई की जो स्टार्टिंग हो रही है, मान लीजिए यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया मई महीने से आपकी जो है ई एम आई की स्टार्टिंग हो रही है। तो यहाँ पे अब आइएगा तो काफ़ी डिटेल में आपको अपना हर ईयरली और मंथली वाइज डिटेल में चेक कर सकते हो। तो 2022 में जैसे मई महीने में मैंने बताया कि आपकी फर्स्ट ई एम आई चालू होगी तो उसका जो प्रिंसिपल बनेगा वो बनेगा बारह हज़ार सात सौ सैंतालीस रुपये, इंटरेस्ट बनेगा आपका आठ हज़ार छः सौ इक्यानवे रुपये, टोटल पेमेंट आपको करनी होगी इक्कीस हज़ार चार सौ उनतालीस रुपये, जो आपके बैलेंस अमाउंट से आपका प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पे लेस हो जाएगा। तो यहाँ पे जो आपको पॉइंट नाइन वन परसेंट जो है वो आपने अपने लोन का मई महीने में चुका दिया है। ऐसे जून महीने का आप डिटेल में चेक कर सकते हो, जुलाई महीने चेक कर सकते हो, हर ईयर के किसी भी मंथ का आप यहाँ पे डिटेल में चेक कर सकते हो। तो इस साइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार इसको चेकआउट करना मत भूलिएगा। अब हम आपको बताते हैं कि अगर आप अपनी Downpayment बढ़ाते हो, अब अगर आपने अपनी Downpayment जो है चार लाख कर देते हो तो चार लाख अगर मान लीजिए सोलह लाख सोलह लाख बीस हज़ार छः सौ नवासी में अगर आप चार लाख की पेमेंट कर देते हो Downpayment, तो आपको बारह लाख का होम लोन लेना पड़े, बारह लाख का कार लोन लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने अमाउंट डाल दिया बारह लाख। Interest rate सेम है, लोन टेन्योर भी मैंने मान लीजिए सात साल ही लिया, मैक्सिमम टेन्योर मैंने लिया हुआ है। अब आपका देखिए लोन ई एम आई जो बनेगा वो बनेगा अठारह हज़ार तीन सौ छिहत्तर, टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको तीन लाख तैंतालीस हज़ार छः सौ बारह, टोटल पेमेंट आपको करनी होगी पंद्रह लाख तैंतालीस हज़ार छः सौ बारह रुपये। अब यहाँ पे देखिए आपका जो है इसे देख सकते हो डिटेल में यहाँ पे। और अब हम आप और एक केसेस में बताते हैं आपको, जैसे अब आप जो है मान लीजिए छः लाख की Downpayment कर देते हो, सोलह लाख बीस हज़ार और छः सौ नवासी की टोटल On-Road Price है, तो यहाँ पे आप छः लाख का जो है यहाँ पे Downpayment कर देते हो तो आप दस लाख का हो कार लोन ले सकते हो। तो दस लाख के कार लोन पे आपको क्या मंथली ई एम आई बनेगा वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अमाउंट डाला दस लाख, Interest rate सेम है, टेन्योर भी मैंने सात साल ले रखा है। आप, आपका जो मंथली ई एम आई बनेगा वो बनेगा पंद्रह हज़ार तीन सौ चौदह रुपये, टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको दो लाख छियासी हज़ार तीन सौ तैंतालीस रुपये। टोटल पेमेंट जो आपको कर, बैंक को करनी होगी वो करनी होगी बारह लाख छियासी हज़ार तीन सौ तैंतालीस रुपये। फिर यहाँ आप डिटेल में काफ़ी देख सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी वेबसाइट है, इस पर एक बार विजिट विजिट करना मत भूलिएगा। यहाँ पे आप कार लोन के अलावा पर्सनल लोन और होम लोन का भी यहाँ पे डिटेल में चेक कर सकते हो। तो ऐसे ही आप यहाँ पे डिफरेंट कैटेगरीज में चेक कर सकते हो कि अगर आप दस लाख, अगर आप तीन लाख की Downpayment कर रहे हो तो आप तेरह लाख का कार लोन ले सकते हो। रेट ऑफ इंटरेस्ट मैंने आपको बता दिया, इंटरेस्ट और टेन्योर आप सेलेक्ट करके कर सकते हो कि कितना लेना, आपको पाँच साल लेना है तो आपकी मंथली ई एम आई क्या बनेगी, टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा। तो ऐसे आप काफ़ी डिटेल में यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो चलिए अब हम आपको एक साइट के बारे में बताते हैं, All Banks Loan Offer. यहाँ पे आपको सारे बैंकों के important home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan से रिलेटेड इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे और कुछ अगर डिस्काउंट ऑफर चल रहे होंगे तो आपसे आपको मिल जाएंगे। तो इस साइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार इसको चेकआउट करना मत भूलिएगा।
तो चलिए अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि आपके क्रेडिट स्कोर के हिसाब से आपको कितने Interest rate पर यहाँ पे SBI जो है कार लोन प्रोवाइड करती है। तो अगर आपका जो सिविल स्कोर है 757 से एबव है तो आपको जो अगर आप 3 से 5 साल के अंदर के लिए यहाँ पे कार लोन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको 7.45% पर Interest rate देना पड़ेगा। और अगर आप 5 साल से ऊपर के लिए ले रहे हो तो यहाँ पे 7.55% पर देना पड़ेगा। और अगर आपका सिविल स्कोर 721 से 756 के बीच में है तो आपको यहाँ पे 7.70% पर Interest rate देना पड़ेगा। अगर आपको आपका सिविल स्कोर 789 टू 720 है तो आपको 7.95% Interest rate देना पड़ सकता है। वहीं अगर आपका सिविल स्कोर 606 से 688 तक का है तो 8.05 पर आपको Interest rate देना पड़ सकता है। तो आपका सिविल स्कोर से पता चलता है कि जितना आपका कम होगा तो Interest rate आपको उतना ही ज़्यादा यहाँ पे देना पड़ेगा। अब यहाँ पे अगर अगर कोई वुमेन ले रही है तो यहाँ पे उनको कंसेशन मिल जाता है यहाँ पे, तो वुमेन्स के लिए जो है कार लोन में SBI जो है कंसेशन प्रोवाइड करती है। तो अब हम आपको बताते हैं कि जैसे आप SBI se car loan लेने जा रहे हो तो वहाँ पे क्या एलिजिबिलिटीज़ देनी पड़ती है। तो एलिजिबिलिटीज़ के लिए क्या होता है, मिनिमम एज आपकी 21 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम जो है आज की एज होनी चाहिए 60 साल के ऊपर ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स कुछ रिक्वायर होते हैं, तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में हम कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे आपको आपका लोन एप्लीकेशन फॉर्म देना पड़ेगा, आइडेंटिटी प्रूफ देना पड़ेगा, उसके बाद आपको एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा। आपको अपनी जैसे आप कोई सैलरीड इंडिविजुअल हो, किसी कंपनी वगैरह में काम करते हो तो उसके लिए आप जैसे अपनी सैलरी स्लिप दिखा सकते हो, इनकम टैक्स रिटर्न जो आप भरते हो वो आप दिखाना पड़ेगा आपको, बैंक अकाउंट स्टेटमेंट है वो दिखाना पड़ेगा। और अगर आप कोई सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो, कोई आपका बिजनेस वगैरह है तो जैसे आप क्या बिज़नेस करते हो, अगर आपकी कोई शॉप वॉप है तो उसकी आप कोई एड्रेस प्रूफ आपको देना पड़ेगा। तो ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हो गए जो देने पड़ते हैं। जैसे और हो गया सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल्स वगैरह हो गए, जैसे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट और चार्टर्ड अकाउंटेंट वगैरह हो गए, तो इनको जो है अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिखाना पड़ता है यहाँ पे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हो गए जो आपको यहाँ पे दिखाने पड़ते हैं। तो I hope आपको वीडियो हमारा पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।